यूनिट टू नहीं आया। चलिए इसमें तो बहुत सारे लॉस हैं। चलिए इसको तो अभी इसके बाद करेंगे। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, ये वाला बाद में करेंगे हम। चलिए ये करते हैं। तीनों के लिए निकालना है यहाँ भी। चलिए सर तीनों के लिए देखते हैं। कहता है from the following information compute gross total income. आपको क्या करना है, ग्रॉस टोटल इनकम कंप्यूट करना है। तो जो हम ये निकालते हैं ना जनरली, इसको हम ग्रॉस टोटल इनकम का ही नाम देते हैं, जीटीआई, ग्रॉस टोटल इनकम ही बोलते हैं। कंप्यूट करना है ग्रॉस टोटल इनकम, कंप्यूट का मतलब टोटल करिए।
इनकम मिस्टर बी का असेसमेंट ईयर दे रखा है, नीचे कहता है ये अगर ऑर्डिनरी रेजिडेंट हो, नॉन ऑर्डिनरी हो और नॉन रेजिडेंस हो, अगर ये आर ओ आर हो, एन ओ आर हो और एन आर हो, तो तीनों सिचुएशन में बताना है सर। कहता है salary for service rendered in Canada but receive in, तो सर रिसीव हो गया तो, तो आपका स्टेटस कुछ भी हो, इंडियन इनकम बन गया ये रिसीव होते ही। रेमिटेंस और रिसीव में फर्क था, बताया था, जब रिसीव हो गया तो टैक्स तो देना ही पड़ेगा, सिंपल सी बात। कौन देगा? तीनों ही देगा। Loss from business Sri Lanka, control from India से कंट्रोल हो रहा है, तो दो को देना पड़ेगा, एक लाख यहां से माइनस करिए, एक लाख यहां से माइनस करिए। रॉयल्टी रिसीव फ्रॉम टेक्निकल, अब नो how, नो how का मतलब पता है क्या होता है? गुडविल। हम गुडविल को ही नो how बोल देते हैं कई बार, ठीक है ना, ध्यान रखना, इंटेंजिबल एसेट्स का पार्ट होता है ये। आगे जब हम कैपिटल गेन करेंगे ना तो वहां पे इसका कैलकुलेशन आएगा, क्योंकि टैक्स के अंदर सबसे बड़ी दिक्कत पता है क्या, हर एक जगह पे वो वो पॉइंट्स डाले हुए हैं या उस पॉइंट का थोड़ा सा लिंक होता है जो कोई हमने पढ़ा ही नहीं अभी। तो अगर मैं यहाँ नो how explain करूं तो पूरा कैपिटल गेन अच्छे से मुझे एक्सप्लेन करना पड़ेगा। मैं बोलूं कि ये सर माइनस क्यों हो रहा है तो पूरा सेटअप एक्सप्लेन करना पड़ेगा। मैं बोलूं कि सैलरी में से पचास हजार का डिडक्शन माइनस होता है तो पूरा सैलरी मुझे एक्सप्लेन करना पड़ेगा। मैं बोलूं हाउस प्रॉपर्टी में से थर्टी परसेंट का, ट्वेंटी फोर ए होता है डिडक्शन माइनस, तो वो एक्सप्लेन। तो ये वाला चैप्टर थोड़ा सा ऐसा ही रहेगा, हम कुछ चीजों को बस मैंने बोला और आपको ये मानना पड़ेगा कि जी ऐसा होता है, लेकिन जैसे जैसे हम पांचों हेड कंप्लीट करेंगे ना तब मैं फिर से कनेक्ट करवा दूंगा कि देखो वहां पे बोला था और यहाँ पे ये इसलिए बोला था, ठीक है ना। तो कुछ इसके अंदर स्टार्टिंग में तो मेरे लिए लिमिटेशन ही मान के चलो। कहता है कि इसके अंदर royalty receive technical know how use by mister X non resident in business carried out India, business carried out India but receive in London. तो बिजनेस कैरिड कहाँ है? इंडिया में, तो बस सारी बातें टेंशन ही खत्म हो गई भाई, इंडिया में बिजनेस है तो तीन लाख। फिर से पढ़ के बता दूं, कहता है कि रॉयल्टी इनकम है भाई, कोई इनकम है ये मान लो। रॉयल्टी क्या होता है? बेसिकली रेंट से इनकम आता है और या फिर आपने कुछ ऐसा काम किया है जिसकी वजह से आपका कोई इनकम जनरेट हो जाता है। For technical know how use by mister X, mister X किसी ने यूज किया, वो नॉन रेजिडेंट है, तो कहानी वही हो गया जैसे मैंने वो बिल गेट्स वाला बोला था। और in a business carried out India, तो एक पर्सन था एक्स, उसने बोला कि भैया इस इनकम को जो आपका रॉयल्टी है वो मैं हिंदुस्तान के अंदर इस्तेमाल करके इसे बिजनेस करूंगा और फिर पैसा कमाऊंगा। तो बिजनेस तो इंडिया में ही चल रहा है एक तरीके से, इसलिए किस पे टैक्सेबल हो गया ये?
तीनों के ऊपर टैक्सेबल हो गया। रिसीव लंदन में हो रहा है, क्या फर्क पड़ता है, सोर्स तो इंडिया से है ना। Income from agriculture portion in Sikkim, कहाँ है ये? इंडिया का ही पार्ट है, तो income tax किसी एग्रीकल्चर इनकम पे कभी भी टैक्सेबल नहीं होता अगर भारत की जमीन से कमाया हुआ हो तो। ठीक है, नाम देखो थोड़ा सा, सिक्किम कुछ बच्चे सोच सकते हैं बाहर है, चाइना में है, कुछ सोच सकते हैं। Interest on bank deposit in Sri Lanka subsequently remitted to India, सिर्फ आर ओ आर के लिए टैक्सेबल होगा, बस खत्म। आप टोटल इनकम कर देंगे, जीटीआई आ जाएगा। पता है क्वेश्चन में ना, पता है क्वेश्चन में कई बार हमें ना अजम्पशन लेना पड़ता है, कुछ बातें जैसे नहीं बताता, जैसे मैंने बोला कि एग्रीकल्चर इन पोलैंड, तो आपको पता ही नहीं चल रहा सर पैसा रिसीव कहाँ गया, एग्जामिनर ने क्लियरिटी नहीं दिया, तो उन सभी के लिए आपको income tax के अंदर नोट क्लियरिफिकेशन देना पड़ेगा पेपर के अंदर। अगर आपने नोट दिया, क्लेरिफिकेशन दिया, अब इसके अंदर नोट या क्लेरिफिकेशन या कुछ भी, एकदम लॉ की लैंग्वेज नहीं, अपनी साधारण लैंग्वेज में जो यूज करते हो, इंग्लिश के अंदर जो टर्म्स यूज कर रहे हो वैसे लिख के आइए, बिना सेक्शन के फुल मार्क्स मिलेंगे, मार्क्स डिडक्ट नहीं हो सकते। काफी सारे लोग ऐसे बोलते हैं भाई income tax एक लॉ का सब्जेक्ट है या लॉ भी एक लॉ का सब्जेक्ट है, लॉ के अंदर तो सर एकदम लॉ की लैंग्वेज लिखनी है आपको, डिटो इसी तरीके से लैंग्वेज लिखनी है। हाँ, कुछ एक मेन वर्ड्स हैं, जैसे कि मैं अगर आ, कुछ वर्ड्स आए भी थे यहाँ असेसमेंट ईयर, प्रीवियस ईयर, कुछ और या ऐसा वर्ड आता है कंप्यूटेशन, ये सारे शब्द को तो इस्तेमाल करना है, बाकी कंटेंट आप अपने लैंग्वेज में लिखिए, लेकिन सही। कुछ बच्चे अपने लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा लिख देते हैं और वो एक्यूरेट नहीं लिखते, इधर उधर की बातें लिखते हैं। एक्यूरेट एग्जामिनर बोलता है भैया चाहे दस नंबर का क्वेश्चन है, पांच नंबर का, पन्ने मत भरिए, आप टू द पॉइंट जो पूछा है उसका जवाब दीजिए, आपको फुल मार्क्स मिलेगा। कहीं भी ये नहीं बोला हुआ एग्जामिनर ने आपको सेक्शन कोट करना है, कहीं नहीं बोला हुआ कि असेसमेंट ईयर का जो डेफिनेशन सेक्शन में लिखा हुआ है बिल्कुल टू द पॉइंट लिखना है, अपने लैंग्वेज में आप समझा सकते हैं उसको। ट्यूटर वीडियो डिसेबल आ रहा है, अभी कोई एरर आ रहा होगा देखना, आपको विजुअल है ना इल्मा, आपको विजुअल है, कोई दिक्कत आ रहा होगा ट्यूटर वीडियो डिसेबल का मैं देख लूंगा क्या इशू आ रहा है, एक दो दिन से आ रहा है। अब मैं एक बार डाउट भी देख लूं बच्चों के, बहुत सारे बच्चों ने शायद कुछ कुछ कमेंट भी किया है। पॉइंट नंबर फोर, जतिन ने कहा है सर अगर कोई फॉरेन में इनकम अर्न कर रहा है और इंडिया में रिसीव कर रहा है तो क्या इंडिया और फॉरेन इनकम दोनों गवर्नमेंट को टैक्स देगा? नहीं, अगर इंडिया में रिसीव कर रहा है ना तो इंडियन गवर्नमेंट ही टैक्स लेगा, फॉरेन इनकम उसको वेव कर देगा।
वो डबल टैक्सेशन में चला जाएगा। अभी इंडिया के हिसाब से तो हमें सीखना है जतिन के देना पड़ेगा इंडिया में टैक्स। तो सर ये कौन सा यूनिट है? ये आपका दूसरा चैप्टर है बेसिकली। जतिन सर आज फिनिश, यस आज मेरी कोशिश तो यही है, देखो काफी सारे क्वेश्चन कर लिए सिंपल सिंपल, थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन देख के फिर करेंगे फिनिश। थोड़ा इसके आंसर में एक बार करेक्शन, इसमें नहीं जो बुक में गिवन था उसके आंसर में करेक्शन कर लीजिएगा। यहाँ पे देखेंगे ना तो सैलरी इनकम यहाँ पे नहीं लिखा गया, यहाँ पे होना चाहिए, ये पाँच लाख होगा, ये थोड़ा सा करेक्शन लगना था इसमें, ठीक है। और देखते हैं सर कोई क्वेश्चन, बिल्कुल ये क्वेश्चन करते हैं। चलिए आपको देते हैं ये करने के लिए, और टाइम रहेगा सिर्फ और सिर्फ, आपने सिर्फ आंसर में जानना चाहता हूँ, पूरा नहीं करना आपने, मतलब कि बताना है किसका क्या इनकम है। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन, आपको करना है बिना देखे ईमानदारी के साथ। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है मैं पढ़ देता हूं, ठीक है। क्वेश्चन कहता है mister N is a non ordinary resident, NR है ये, सॉरी एनओआर है ये, इंडिया असेसमेंट ईयर इक्कीस बाईस, he is the furnish the following particular of income for the previous year बीस। तो सर एनओआर के लिए इनकम निकाल के बता दीजिए।
जल्दी बताइए, देखते हैं सबसे तेज कौन आंसर देता है। आप पूरा वर्डिंग नहीं लिखिए, एटलीस्ट कैलकुलेशन करके बताइए कौन सा इनकम किसके लिए होगा। पहला है income earn in Bangladesh but receive in India. इसके अंदर एक पॉइंट बच्चों को हो सकता है कि sir sale consideration receive in Nepal, sale consideration क्या होता है ये डाउट हो सकता है, तो मैं बता दूं। कैपिटल गेन का मतलब होता है जमीन वमीन बेच के पैसा मिला ना, तो जो पैसा मिलता है ना जमीन बेच के उसको बोलते हैं सेल कंसिडरेशन, ठीक है ना। आपने एक कैपिटल गेन इंडिया का पुणे में एक घर था उसे बेच दिया और नेपाल में पैसे रिसीव कर लिए, हिंदी ट्रांसलेशन ये है, आप करिए आपका। देखते हैं कुछ बच्चों का आंसर आ गया। हाँ मैं अभी बता दूंगा, बता दूंगा, अभी दिया। देखते हैं, अभी देखते हैं, बताते हैं। कुछ बच्चों का 690, कुछ बच्चों का 590। अभी चेक कर लेते हैं, करें चेक जी। इसको एक बार देखिए, जिस जिसने जो आंसर निकाला अपने आंसर को वेरीफाई करना है आपको। कहता है income earn in Bangladesh receive in India, receive हो गया तो ये एनओआर है तो कोई बात नहीं, 440 पे टैक्स देगा। कहता है capital gain in Pune, Pune Bharat से पैसा कमाया जा रहा है तो टैक्स देगा। कहता है salary receive Bangladesh rendering service in Kolkata, भाई कोलकाता से पैसा कमा रहा है ये तो टैक्स देगा।
Agriculture income from Sri Lanka, Sri Lanka से है, रिसीव भी वहीं पे है। मैं हम मैं ये अजम्पशन ले रहा हूं रिसीव देयर है, वहीं हुआ तो ये नहीं देगा। जिसने रिसीव इंडिया मांगा तो देगा। Profit business carried in Pakistan but control from India, India में कंट्रोल हो रहा है, out of which fifty thousand receive in India. इस पॉइंट को मैं एक्सप्लेन कर दूं भी, डेढ़ लाख था, कंट्रोल बाहर से था, पचास हजार बोल रहा है कि इंडिया में रिसीव हो गया, सर ये तो तीनों देगा, बचा एक लाख पे दोनों देगा, यानी इस पे आर ओ आर देगा और एन ओ आर देगा, क्योंकि ये पार्ट हो गया कंट्रोल सिचुएटेड आउटसाइड इंडिया, ये रिसीव हो गया तो इस पे तीनों देगा, तो अल्टीमेटली आर ओ आर के लिए निकाला जाए तो पूरा डेढ़ लाख आ जाएगा। हाँ वही तो मैं कह रहा हूं, एन ओ आर दे तो रहा है, ठीक है। अब देखो सिक्स नाइनटी मैंने लिखा है। अब जो बच्चे अजम्पशन ले रहे हैं कि जो हमारा एक कौन सा इनकम था एग्रीकल्चर, श्रीलंका वाला पैसा भारत में रिसीव हो गया होगा, जो ये अजम्पशन ले रहा है उसका सात नब्बे, और जो अजम्पशन ले रहा है कि पैसा भारत में आया ही नहीं वो छह नब्बे, तो दोनों का आंसर पांच फाइव नाइनटी वाले बच्चे तो गलत है भाई। वैसे ऐसे सिचुएशन में ना आप कंफ्यूज मत हो, मैं एक स्टेट बता देता हूं। जब आपको पता नहीं चला ना पैसे इंडिया में आया नहीं आया तो मान लो वहीं रिसीव हुआ है, इस हिसाब से आपने आंसर देना है। लास्ट वाले पॉइंट में क्या कह रहा है कि प्रॉफिट बिजनेस कैरिड पाकिस्तान, भाई पाकिस्तान के अंदर बिजनेस कर रहे हो जो कि बहुत डेंजरस है, बट कंट्रोल फ्रॉम इंडिया, लेकिन कंट्रोल इंडिया से कर रहे हो फिर भी, ऐसा कोई बिजनेस अब ऐसे हम करते नहीं है जनरली, अगर ऐसा कोई काम हो तो फिर out of which fifty thousand receive India. Question में एग्जामिनर क्या कंफ्यूज करना चाह रहा है, सर पचास हजार इंडिया में रिसीव हुए तो पचास हजार को तो रिसीव के हिसाब से सोच लो और बाकी के एक लाख को कंट्रोल के हिसाब से सोच लो। कंट्रोल तो वैसे पूरा डेढ़ लाख ही है, या तो पूरे डेढ़ लाख को कंट्रोल के हिसाब से सोचते भी हो ना तो दो पे टैक्सेबल लग जाता है, तो आप उसी के हिसाब से सीधा डेढ़ लाख कर दो। कुछ बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं सर पचास हजार रुपए रिसीव इसका क्या, तो इसको दो हिस्से में बांट दो, पचास को रिसीव के हिसाब से सोच लो और बाकी एक को कंट्रोल के हिसाब से सोच लो, ठीक है ना, वो डिपेंड करता है। सर फिफ्थ कंडीशन में, फिफ्थ कौन सा है, नहीं फॉरेन इनकम नहीं है ना, कंट्रोल इंडिया से हो रहा है, रिसीव देयर है, लेकिन मैंने बताया था सक्षम के इंडिया से कंट्रोल होगा तो उसका कंडीशन अलग रहता है। अभी भेज देंगे।
हाँ जी, एक और क्वेश्चन करें। बच्चे कह रहे हैं टाइम हो गया है। चलिए अगली क्लास के अंदर देखो मेरे पास कितने क्वेश्चन रह गया, चेक कर लेता हूं एक बार। आपके वैसे पीडीएफ में ये सेंड कर दूंगा और बाकी बच्चों को मैंने सेंड कर दिया है जो बच्चे देखो क्वेश्चन नंबर मैं एक बार एक समझ लो। क्वेश्चन नंबर वन कल मैंने थोड़ा बता दिया था, वन नाइनटी ये वाला करना है, नहीं होगा जो क्वेश्चन आते ही आप डाउट बता दोगे कमेंट में। सर क्वेश्चन नंबर टू मैंने करवा दिया है ये। क्वेश्चन नंबर थ्री ये नहीं करना है क्योंकि इसमें long term short term capital gain है, ये अभी नहीं करना फिलहाल के लिए। क्वेश्चन नंबर थ्री मैं पहले बता देता हूँ क्योंकि इसमें सेटअप होने के कंडीशन कुछ अलग है। क्वेश्चन नंबर फोर भी नहीं करना, ये थोड़ा सा रॉयल्टी एट, आ, क्यू क्यू कौन सा ये रॉयल्टी है ना, तो क्यू क्यू बी हमारा सेक्शन है उससे रिलेटेड है, इसको भी नहीं करना फोर्थ को अभी। अब नहीं करने का मतलब ऐसा नहीं है कि हम करेंगे, लेकिन जब इस सेक्शन से कोऑर्डिनेट हो जाएगा ना, रॉयल्टी क्यू क्यू बी है और आर आर बी करके हमारे बुक के अंदर सबसे लास्ट में आता है, वो तब करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव करना है आपने, क्वेश्चन नंबर सिक्स भी आपने करना है। नहीं फिर परेशानी को क्या फायदा, मैं पहले बताया था सर। सिक्स में ना सिर्फ आप इनकम इनकम निकाल लेना, ये टैक्स कंप्यूटेशन अगर निकालना चाहते हो तो ओल्ड रिज्यूम मैंने बता रखा है। देखो यहाँ पे दो रिज्यूम है, ओल्ड रिज्यूम और न्यू रिज्यूम। न्यू रिज्यूम अभी करवाए नहीं, सैलरी के साथ करेंगे तो ओल्ड रिज्यूम में आप कर सकते हो, उसका कंप्यूटेशन भी तैयार। सेवन भी करना है, एट्थ ये भी करना है, नाइन टेन भी करना है। अब एक चीज ध्यान देना, एक चीज ध्यान देना, मैं कुछ बच्चे आंसर देख के कंफ्यूज ना हो जाए इसलिए मैं बता देता हूं अभी। आ, सैलरी इनकम में जो हमारा नया सेक्शन आया सिक्सटीन वन ए, उसमें डिडक्शन है, मैं थोड़ा बता देता हूँ। फिफ्टी थाउजेंड का। ये तो कर लिया हमने। चलिए आप ट्राई करिएगा, जो ऑफलाइन वाले बच्चे हैं ट्राई करेंगे, उसके हिसाब से आपका होगा।